हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं एट ग्रेड की जो पुस्तक है उसमें हम विषय गणित को हल करेंगे। इसमें हमें अध्याय दो से हल करना था। अध्याय दो में दिया है एक चर वाले रैखिक समीकरण। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक चर वाले रैखिक समीकरण होते हैं जो इनको कैसे हल करते हैं। तो देखेंगे इनके आधार पर जो सवाल दिए गए उनको हम हल करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि एक चर वाली रैखिक समीकरण क्या कहलाते हैं। एक चर वाली रैखिक समीकरण ऐसी समीकरण होती हैं जिन जिनमें चर की घात एक होती है। एक चर वाली रैखिक समीकरण कहलाती है। तो सबसे पहले देखें पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न दिया गया है कि समीकरण हल करें, यानी हमें जो कुछ समीकरण नीचे दिए गए हैं इनको हल करना है। जैसे पहला समीकरण दिया है तीन एक्स ऋण दस बराबर पाँच, यह समीकरण दिया है। यह समीकरण कैसा है, एक चर वाला रैखिक समीकरण है और हमें इसको हल करना है। तो हम इसको कैसे हल करते हैं, जो इसमें जो x है इसका हमें मान निकालना होता है। इन समीकरणों में हमें x का मान निकालना होता है। तो हम देखेंगे कि x का मान कैसे निकालते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, जो समीकरण दिया गया उसको हम वैसा का वैसा ही लिख लेते हैं। जैसे थ्री एक्स ऋण दस बराबर पाँच हमने यहाँ पर नीचे लिख लिया है। अब हम देखेंगे कि इनमें जो दस दिखाई दे रहा है यह कैसे ऋण दस, इनका हमें पक्षांतर करना है। जब हम इनका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर अभी ऋण के दस हैं, यहाँ पर जब बराबर किस इस तरफ ले आएंगे तो यह चिन्ह पलट जाएगा, यानी ऋण है जो है धन बन जाएगा, यानी धन के दस हो जाएंगे। तो बनेगा क्या, धन के दस धन पाँच और तीन एक्स हैं जो जहीं के तहीं रहेंगे। तो अब देखिए दस और पाँच क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, दस और पाँच हो जाएंगे पंद्रह। अब यहाँ पर देखिए तीन एक्स थे, हमें किसका मान निकालना है, एक्स का। तो यहाँ पर एक्स है जो तीन है जो यह एक्स के गुणा में है, यानी तीन है जो वह एक्स के गुणा में है। और जब हम तीन का पक्षांतर करेंगे तो जो संख्या गुणा में होती है उसका जब हम पक्षांतर करते हैं तो वह भाग में चली जाती है, यानी हम इन इस तीन का पक्षांतर करेंगे तो यह पंद्रह के नीचे आएगी, पंद्रह के नीचे तीन आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने इसके नीचे का ई लिख दिया, एक्स बराबर होगा पंद्रह बटे तीन। अब देखिए पंद्रह में हमें तीन का भाग लगाना है, तो पंद्रह में तीन का भाग लगाएंगे कितना आएगा, देखिए तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, कितनी बार दुनिया पड़ेगा, पाँच बार, यानी एक्स का मान आएगा पाँच, एक्स बराबर आ जाएगा पाँच। यह हमने नीचे लिख दिया, एक्स बराबर आएगा पाँच। तो इस तरह से हमें समीकरण को हल करना है। इसी तरह से हम जो दूसरा बारह नंबर में समीकरण दिया है इसको हल करेंगे। तो इसमें आप हल करने की कोशिश करें। जैसे समीकरण क्या दिया है, समीकरण दिया गया है कि दो बटे पाँच एक्स धन तीन बराबर पाँच, यह समीकरण दिया है और इसको हमें हल करना है। तो इसमें हमें किसका मान निकालना है, एक्स का। तो एक्स का मान निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले क्या करना है, जो समीकरण दिया उसको हमने ज्यों का त्यों लिख लिया। अब देखेंगे इसमें संख्या क्या है, संख्या है तीन, तो इसका हमें पक्षांतर करना है। तो अभी कैसी संख्या है, प्लस की तीन है, तो इसका पक्षांतर करेंगे तो हो जाएगी माइनस तीन, यानी पाँच ऋण तीन हो जाएगा। अब देखिए दो एक्स बटे पाँच बराबर कितना हो गया, पाँच ऋण तीन, पाँच में से तीन घटेंगे तो बचेगा दो, और इसके नीचे का हमने यहाँ पर लिख दिया है, इसके नीचे वाला ये है दो एक्स बटे पाँच बराबर दो, पाँच में से तीन घटे तो यहाँ पर दो आ जाएंगे।
अब देखिए यहाँ पर जो पाँच हैं यह कैसी हैं, भाग में, भाग में है। और हमने बताया था कि जो संख्या गुणा में होती है उसका पक्षांतर भाग में आता है, और जब भाग वाली संख्या का पक्षांतर करते हैं तो वह गुणा होती है। तो देखिए जो पाँच है यह भाग में, तो यानी इसका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर इसका गुणा हो जाएगा, दो बटे पाँच हो जाएंगे। तो दो, दो गुणा पाँच करेंगे कितना हो जाएगा, दो पंचे दस। तो यहाँ पर हमने दस नीचे लिख दिए हैं। और यहाँ पर केवल क्या बचेगा, पाँच से इसका पक्षांतर हो गया, तो यहाँ पर क्या बचेगा, केवल दो एक्स, यानी दो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, दो एक्स बराबर होगा दस, दो एक्स बराबर दस। तो अब देखिए हमें दो एक्स का मान निकलेगा दस, तो केवल एक्स का मान निकालना है, तो यानी दो का और पक्षांतर करना है। तो अभी दो कैसे हैं, गुणा में है, तो इनका पक्षांतर करेंगे तो दस बटे दो हो जाएंगे भाग में, तो फिर इनको काटेंगे दो पंचे दस, यानी एक्स का मान कितना निकलेगा, एक्स बराबर आ जाएगा पाँच। इस तरह से हमें समीकरण को हल करना है। फिर हम प्रश्न क्रमांक दूसरा हल करते हैं। तो देखिए दूसरा प्रश्न क्या है, प्रश्न क्रमांक दूसरा कहता है कि इसको हमें पढ़ना है। प्रश्न को पढ़ते हैं, किसी संख्या को एक बटे तीन में से, किसी संख्या को एक बटे तीन में से घटाने पर और परिणाम को चार से गुणा करने पर कितना प्राप्त होता है, अट्ठाईस। यहाँ पर आपको केवल और केवल एक चीज़ ध्यान में रखना है कि यदि आपको प्रश्न समझ में नहीं आता तो उसे दो बार पढ़ें, जब तक आपको वह समझ में नहीं आता तब तक आपसे वह नहीं बनेगा। सबसे पहले हमें प्रश्न को समझना जरूरी होता है। तो सबसे पहले हम प्रश्न को समझेंगे, एक बार फिर से पढ़ते हैं। जैसे प्रश्न कहता है कि किसी संख्या को, अब हमें संख्या नहीं मालूम कि कौन सी संख्या है, तो हम कोई भी संख्या ले सकते हैं। किसी संख्या को, किसी संख्या को एक बटे तीन में से, यानी हम जो संख्या लेंगे उसको एक बटे तीन में से घटाना है, माने जो संख्या हम लेंगे उसको एक बटे तीन में से घटाना है, और जो परिणाम निकलेगा उस परिणाम को किससे गुणा करना है, चार से गुणा करना है। और जब हम परिणाम को चार से गुणा करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, अट्ठाईस मिलेगा। यह प्रश्न कहता है। इस तरह से हम समझेंगे, फिर उसको आगे हल करेंगे तो जल्दी बन जाएगा। तो देखिए हमने इसको हल किया है। जैसे माना कि किसी संख्या, किसी संख्या यानी वह संख्या मान ली एक्स, अब कोई भी संख्या हम तो मान नहीं सकते कि एक दो मान लें, लेकिन हम संख्या कोई जब संख्या नहीं मान सकते तो एक चर ले लेते हैं। जैसे हमने संख्या ले ली एक्स कि वह संख्या एक्स होगी। अब उसमें प्रश्न को आगे पढ़ते हैं। प्रश्न में लिखा कि एक बटे तीन में से घटाने पर, किस में से घटाना है, एक बटे तीन में से, यानी एक बटे तीन में से यह वाली संख्या घटानी है। इसको हम ऐसे ही लिखेंगे। फिर लिखा जो परिणाम, परिणाम अब क्या है, यही परिणाम आएगा, तो हमने ऐसा बना लिया। किससे गुणा करना है, चार से। परिणाम है जो यह पूरी संख्या होगी और इसमें चार से गुणा करना है। तो देखिए हमने यही वाला स्टेप है जो यहाँ पर लिख दिया, चार एक बटे तीन ऋण एक्स। आप इतना समझ चुके होंगे। फिर क्या कह रहा है कि चार से गुणा करने पर कितना प्राप्त होता है, अट्ठाईस प्राप्त होता है। तो हमने बराबर में लिख लिए अट्ठाईस। इतना आपको करना है। यदि आप इतना कर लेते हैं तो आपसे यह आगे भी हल हो जाएगा। अब इतना करके फिर क्या करना है, हमें केवल यह समीकरण बन जाएगा और एक्स का मान निकालना है। तो यहाँ पर देखिए जो चार हैं यह कैसी अभी गुणा में है, जब हम इनका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर भाग में आ जाएंगे, यानी चार से काटेंगे चार सात अट्ठाईस, कितनी बार जाएगा सात, तो यहाँ पर हमने सात लिख दिए। अब यहाँ से चार तो कट जाएंगे क्योंकि इनका पक्षांतर हो गया, तो केवल यहाँ पर बचेंगे एक बटे तीन ऋण एक्स, ये लिख दिए एक बटे तीन ऋण एक्स, एक बटे तीन ऋण एक्स बराबर कितना होगा सात। आप इतना समझ चुके होंगे। अब हमें क्या करना है, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जो एक बटे तीन दिया है यह, इसका हम पक्षांतर करेंगे। यानी देखो पहले जी माइनस एक्स है तो हमने इनका एक्स को इस तरफ ले आएंगे, एक्स को हम इस तरफ ले आएंगे और सात को इस तरफ। जब हम एक्स को इस तरफ ले आएंगे तो प्लस के साथ हो जाएंगे, इसके नीचे का स्टेप कौन सा है, ए वाला। तो देखो एक्स है ऋण एक्स, तो इसको इस तरफ ले आएंगे तो एक्स बन गया, और जो सात थे यहाँ पर ऋण सात बन गए और एक बटे तीन ज्यों के थे। यह आप समझने की कोशिश करें, देखिए कैसा हुआ है कि देखिए जो एक बटे तीन इनको हमने ज्यों का त्यों लिखा है एक बटे तीन, जो सात थे इसको इस तरफ ले आएंगे तो ऋण सात हो जाएंगे बराबर ऋण एक्स थे इसको इस तरफ ले आएंगे तो एक्स बन जाएगा। यही स्टेप है जो हमने यहाँ पर लिख दिया, इसको उल्टा कर दीजिए तो बन जाएगा एक्स बराबर एक बटे तीन ऋण सात। फिर अब क्या किया, इस इसका हमने लघुत्तम लिया है, एक बटे तीन ऋण सात है, इसको हल करेंगे तो क्या करेंगे, हर का लघुत्तम लेती हैं, इनका लघुत्तम लिया तो नीचे आएगा तीन, ये लिखा है तीन, और फिर ऊपर देखिए ऊपर एक ऋण यहाँ पर सात बटे एक है तो एक तिया तीन और तीस सत्ते इक्कीस, यहाँ पर आ जाएंगे इक्कीस, कितने इक्कीस। अब एक ऋण इक्कीस करेंगे तो आएगा ऋण बीस बटे तीन, यह हमारा उत्तर होगा। एक्स बराबर कितना आएगा ऋण बीस बटे तीन, इसका यही आंसर होगा। तो इस तरह से आपको समीकरण प्रश्न को पढ़ना है, समझना है और फिर उसको आगे हल करना है। अब आपसे यह सवाल भी बनने लगेगा। फिर हम आगे का सवाल देखते हैं, प्रश्न क्रमांक तीसरा। तीसरा प्रश्न देखते हैं। प्रश्न तीसरा क्या कहता है, दो संख्याओं का अनुपात। हमें दो संख्याएं दी हैं, संख्याएं नहीं दी कि कौन सी संख्या हो, लेकिन हमें उनका अनुपात दिया है कि वह अनुपात कितना दिया है, दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात तीन। अब संख्याएं भी कोई भी हो सकती हैं, पाँच अनुपात तीन, लेकिन उनके अनुपात में होंगी भी। यदि उनमें अंतर, और आगे पढ़ते हैं तो क्या लिखा है, यदि उनमें अंतर कितना है अठारह, अंतर है अठारह का, तो संख्या निकालो। अब हमें क्या करना है, देखिए यदि वे अनुपात नहीं देते तो हम दो संख्या कौन मान लेते, एक्स और वाई, लेकिन यहाँ पर हमें अनुपात दिया है पाँच अनुपात तीन का, तो हम संख्या मानेंगे कि पहली संख्या होगी पाँच एक्स और दूसरी संख्या होगी तीन एक्स। ठीक, अब देखिए आगे प्रश्न पढ़ते कि लिखा है यदि उनमें अंतर कितना है अठारह, अंतर मतलब क्या होता है घटाना, अंतर मतलब घटाना, तो अंतर करेंगे तो पाँच एक्स ऋण तीन एक्स, अंतर क्या होगा पाँच एक्स ऋण तीन एक्स बराबर अठारह। यहाँ पर देखिए पाँच एक्स में से तीन एक्स घटाएंगे तो आएगा दो एक्स। यह हमने थोड़ा सीधा कर दिया पाँच एक्स, जब आप करेंगे पाँच एक्स ऋण के तीन एक्स तो आएगा कितना, दो एक्स, तो यहाँ हमने दो एक्स बराबर अठारह, ठीक। दो एक्स बराबर अठारह, एक्स का मान निकाला तो देखिए दो यहाँ पर गुणा में है तो इनका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर नीचे आ जाएंगे, फिर काटेंगे तो दो इनाम अठारह, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स बराबर नौ। तो ये आप देखिए यहाँ पर एक्स की वैल्यू आई है नौ, लेकिन अभी संख्याएं पता नहीं चली, तो हम संख्याएं निकालेंगे। तो संख्या कैसे निकालना, अब आपको केवल इस x की वैल्यू को यहाँ पर रख देना है। जैसे पहली संख्या मानी थी हमने पाँच एक्स, पाँच एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है नौ, तो पाँच गुणित हो जाएंगे नौ। यहाँ पर देखिए पाँच गुणित नौ पचना पैंतालीस, यानी पहले एक संख्या होगी पैंतालीस और दूसरी संख्या क्या मानी थी तीन एक्स, तीन एक्स में एक्स की वैल्यू नौ रखेंगे तो नौ तिरी सत्ताईस, यानी दूसरी होगी सत्ताईस। वह संख्या कौन कौन होगी, पैंतालीस और सत्ताईस। यही हमें निकालना था कि संख्या क्या होगी, तो हम निकालेंगे पहली संख्या पैंतालीस और दूसरी संख्या सत्ताईस होगी। इस तरह से आपको हल करना है। फिर हम चौथा प्रश्न देखते हैं। प्रश्न क्रमांक चौथा क्या है, पढ़िए उसको और समझते हैं। प्रश्न क्रमांक चौथा कहता है कि किसी आयत का परिमाप, इसमें अब आयत का परिमाप दिया है, कितना दिया है, बावन सेंटीमीटर। आप सब प्रश्न को समझें और उसको आगे हल करना है। जैसे हमें प्रश्न में कहा गया कि किसी आयत, कोई भी आयत है और उसका परिमाप दिया है बावन सेंटीमीटर। आप परिमाप समझती हैं, परिमाप कितना दिया बावन सेंटीमीटर, और उसकी चौड़ाई दी है ग्यारह सेंटीमीटर। चौड़ाई कितनी दी है, ग्यारह सेंटीमीटर। तो आयत की लंबाई हमें क्या निकालना है, आयत की लंबाई निकालनी है। अब क्या करेंगे, तो देखिए सबसे पहले हमें जो कुछ दिया उसको लिख लेंगे। जैसे हमें आयत का चौड़ाई, तो चौड़ाई कितनी दी ग्यारह सेंटीमीटर, हमने तो चौड़ाई लिख दी ग्यारह सेंटीमीटर, और परिमाप कितना दिया बावन सेंटीमीटर। अब देखना हमें निकालना क्या है, लंबाई। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम आयत का परिमाप का सूत्र लगाएंगे। जल्दी से बोलिए आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है। आयत का परिमाप का सूत्र होता है दो कोष्टक में लंबाई धन चौड़ाई, यह सूत्र होता है। यदि आपको याद नहीं है तो आप इसे याद कर लिए। आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है, दो गुणित कोष्टक में लिखेंगे लंबाई धन चौड़ाई, यही सूत्र होता है, इसको याद कर लीजिए। अब क्या करना है आपको, केवल कुछ नहीं करना है, इसमें मान धर देना है। जो हमें सवाल में प्रश्न में वैल्यू दी गई जिस जिसकी उसकी हम यहाँ पर रख देंगे। जैसे हमें परिमाप दिया है और चौड़ाई दी है, तो देखिए परिमाप ने यहाँ पर लिख दिया बावन और चौड़ाई कितनी दी ग्यारह, तो यहाँ पर हमने ग्यारह लिख दिए और इसको आगे हल करेंगे। तो जब हल करेंगे तो इसके नीचे हमने ए वाला किया, यानी क्या बनेगा बावन बराबर, देखो दो लंबाई इस कोष्टक में है दो, यानी दो का गुणा इस पूरे कोष्टक में करेंगे, दो का गुणा लंबाई में करेंगे तो हो जाएगी दो लंबाई, धन ग्यारह में करेंगे हो गया दो दूनी दो ग्यारह बाईस। अब देखिए यहाँ पर जो बाईस है यह क्या की संख्या है, प्लस की संख्या है, इसका पक्षांतर करेंगे तो बावन ऋण बाईस होगा, बावन में से बाईस कट जाएंगे तो बचेगा तीस। यहाँ पर लिख दिया दो लंबाई थी तो एक लंबाई निकालनी तो दो से काटेंगे दो पंद्रह तीस, कितनी बार जाएगा पंद्रह बार, यानी लंबाई कितनी आएगी, लंबाई आएगी पंद्रह सेंटीमीटर। यह आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको हल करना है। आयत की लंबाई निकालनी थी तो आयत की लंबाई हो जाएगी पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक।
फिर हम प्रश्न क्रमांक पांचवा देखते हैं। पांचवा प्रश्न क्या कहता है, देखिए पढ़िए, राहुल और हारून, राहुल और हारून दो व्यक्ति हैं, राहुल है और एक हारून, जिनकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना दिया, पाँच अनुपात सात, यह उनकी आयु का अनुपात है। राहुल और हारून की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात सात। फिर लिखा है चार वर्ष बाद दोनों की आयु, कितने वर्ष बाद, चार, चार वर्ष बाद दोनों की आयु का योग कितना होता है, छप्पन होगा। दोनों की वर्तमान आयु निकालनी है हमें, किसकी वर्तमान आयु निकालनी है, दोनों की, राहुल की और हारून की। तो सबसे पहले आप प्रश्न को समझेंगे। अब देखिए जैसे हमें क्या दिया है प्रश्न में, राहुल और हारून, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात दिया है, हमें उनकी एक्चुअल आयु नहीं दी, हमें उनका अनुपात दिया है आयु का। तो हम सबसे पहले मान लेंगे कि राहुल की वर्तमान आयु पाँच एक्स, क्योंकि अनुपात दिया पाँच अनुपात सात, और हारून की आयु मान लेंगे सात एक्स। ठीक, राहुल की वर्तमान आयु हो गई पाँच एक्स और हारून की हो जाएगी सात एक्स। फिर देखिए आगे पढ़ेंगे क्या लिखा है, चार वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद, चार वर्ष बाद। अब देखना चार वर्ष बाद कह रहे हैं, बाद जैसे आप अपने से लगाएँ कि जैसे हम आपसे कहें कि आपकी चार वर्ष बाद आयु कितनी होगी, तो आप क्या करेंगे, जो आपकी वर्तमान आयु है उसमें चार जोड़कर बताएँगे। और यदि हम कहें कि आपकी चार वर्ष पहले की आयु कितनी थी, तो आप क्या करेंगे, अपनी वर्तमान आयु में से घटाएँगे। तो उसी प्रकार हम भी इसमें क्या करेंगे, चार वर्ष बाद कह रहे हैं तो जो हमने वर्तमान आयु मानी है उनमें चार जोड़ेंगे। जैसे राहुल की वर्तमान आयु मानी थी हमने पाँच एक्स, तो पाँच एक्स फिर चार वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, राहुल की वर्तमान आयु दी पाँच एक्स, तो चार वर्ष बाद राहुल की आयु होगी पाँच एक्स धन चार, और हारून की आयु कितनी होगी सात एक्स धन चार। आप इतना समझ चुकी होंगे। फिर अब आगे प्रश्न में पढ़ते हैं, प्रश्न क्या कर रहा है कि चार वर्ष बाद दोनों की आयु का योग, योग दिया है, यानी क्या करना है, उन दोनों की आयु जोड़ देनी। जैसे चार वर्ष बाद राहुल की आयु कितनी थी पाँच एक्स धन चार, और हारून की कितनी थी सात एक्स धन चार, तो इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा छप्पन। तो पाँच एक्स धन चार धन सात एक्स धन चार बराबर हो जाएगा छप्पन। इतना आपको कर लेना है। फिर हम यहाँ से एक्स का मान निकाल लेंगे। ठीक, अब देखिए आगे हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, पाँच एक्स धन चार और धन सात एक्स धन चार, यह समीकरण जो बना है इसमें देखो एक्स वाली संख्या और एक्स वाली संख्या को जोड़ेंगे, बिना एक्स वाली संख्या नहीं जोड़ सकती, चर चर में जोड़ता है, अचर और अचर में जुड़ेगा। तो चर है जो पाँच एक्स धन सात एक्स, इनको जोड़ेंगे कितना बन जाएगा सात और पाँच बारह एक्स, और जो चार और जी चार, चार और चार कितने हो जाएंगे आठ, यहाँ पर हमने लिख दिए आठ, बारह एक्स धन आठ बराबर जो छप्पन है पहले से यहाँ पर लिख दिए। अब देखिए जो आठ है इनका पक्षांतर करेंगे, जो प्लस की आठ है यहाँ पर आएंगे तो माइनस आठ हो जाएंगे, छप्पन में से आठ घट जाएंगे, छप्पन में से आठ घटाएंगे तो कितना बचेगा अड़तालीस।
और बारह एक्स बराबर हो जाएंगे अड़तालीस। देखिए जो बारह यहाँ पर गुणा में इनका पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पर भाग में पहुँच जाएंगे। फिर जब बारह से काटेंगे बारह चौकी अड़तालीस, यानी एक्स का मान आना है एक्स बराबर आ जाएगा चार, एक्स बराबर कितना आ जाएगा चार। अब आप भी देखिए कि यह जो एक्स का मान निकला है यह उनकी वर्तमान आयु नहीं है, यह हमने जो मानी थी पाँच एक्स उसमें से एक्स का मान निकला है केवल। तो अब हम राहुल की वर्तमान आयु निकालेंगे तो पाँच गुणित क्या करेंगे चार, एक्स की वैल्यू रख देंगे चार, तो निकलेगा कितना पाँच चौके बीस। यहाँ पर हमने आपको यहाँ पर रखकर बताया है। तो पाँच यहाँ पर बारह नहीं रखना है, ये गलत लिखा है, बारह चौकी अड़तालीस, एक्स की वैल्यू केवल हमें चार रखनी है, ये सब गलत है। एक्स की वैल्यू चार रखेंगे तो कितना पाँच चौकी बीस आएगा और, और यहाँ पर चार रखेंगे सात चौकी अट्ठाईस आएगा, यानी उनकी आयु कितनी होगी, राहुल की होगी बीस वर्ष और हारून की होगी अट्ठाईस वर्ष। ठीक, इस तरह से आपको करना है, केवल यह नहीं देखना यहाँ पर गलत है। यहाँ गलती क्या है बताते हैं, जो यहाँ पर बारह रख दिया है, बारह नहीं है, यहाँ पर कितना है चार है, पाँच गुणा चार करना है, आप यहाँ पर समझ चुके हैं। पंचों के बीस आएगा और सच्चों के अट्ठाईस आएगा। ठीक, इस तरह से आपको प्रश्न क्रमांक पाँचवा हल करना है। फिर हम छठवां प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न क्या कहता है, देखिए दो संख्याओं का योग कितना है नब्बे। अब हमें संख्या नहीं दी, उनका योग दिया है कितना है नब्बे। यदि एक संख्या दूसरी से दस अधिक है, देखिए क्या कहते हैं कि एक संख्या है जो दूसरी संख्या से दस अधिक है। जैसे कोई हम एग्जाम्पल देते हैं आपसे कि दूसरी संख्या मान लिया हमने पाँच, तो एक बार माने जो पहली संख्या कितनी होगी बाय दस अधिक है तो यानी बाय होगी पंद्रह होगी। इस तरह से यह प्रश्न को समझिए। प्रश्न क्या कहता है कि दो संख्या को योग कितना दिया नब्बे और एक संख्या है जो दूसरी से कितनी अधिक है दस अधिक है, तो दोनों संख्याएं निकाल लो। दोनों संख्या में क्या करना है ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ऐसे तो कोई संख्या नहीं मान सकते, ऐसे हम यदि आप चाहें तो कोई भी संख्या एक मान लें दो मान लें, तो ऐसे नहीं मान सकते। हम क्या कहें मानेंगे कि भाई दूसरी संख्या क्या है एक्स, जैसे एक्स मान सकते हैं। दूसरी संख्या हमने मान ली एक्स, चाहे आप एक्स नहीं माने तो वाई मान लो, पी मान लो, कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन आप एक दो तीन में से कुछ नहीं मानेंगे। क्या आप मानेंगे एक्स मानेंगे, वाई मानेंगे, पी क्यू आर जो भी मान सकते मान ले। जैसे हमने मान ली कि दूसरी संख्या भाई एक्स है। फिर प्रश्न में कह रहा कि एक संख्या दूसरी से दस अधिक, यानी तो पहली संख्या कितनी होगी एक्स प्लस दस, क्योंकि इससे दस अधिक है तो एक्स प्लस दस होगी। इतना आप समझ चुके हैं। अब फिर प्रश्न को देखिए, प्रश्न में आगे एक शर्त दी गई है कि दो संख्याओं का योग कितना है नब्बे, यानी जो हमने संख्याएं मानी हैं इनका योग है नब्बे। तो हम क्या करेंगे इनको जोड़ देंगे। पहली संख्या थी एक्स, तो यहाँ पर लिख दी दूसरी संख्या एक्स धन दस, तो दूसरी संख्या एक्स धन दस, इनका फिर हमने योग कर दिया, कितना दिया है नब्बे बराबर नब्बे लिखेंगे। इतना आप कर लीजिए। अब हम इनको आगे हल करते हैं।
तो देखिए पहले हमने क्या बताया था, एक्स वाली संख्या एक्स को जोड़ देंगे, एक्स और एक्स कितनी, देखिए यहाँ पर एक है और यहाँ पर एक, तो यहाँ पर बन जाएंगे दो एक्स, और धन के दस हैं, इनका हमने पक्षांतर कर दिया, धन दस है तो यहाँ पर जाएंगे ऋण दस हो जाएंगे, तो यहाँ पर ऋण दस हो जाएंगे, नब्बे में से दस घटे कितना बचेंगे, नब्बे ऋण दस हो जाएंगे, नब्बे में से दस घटे तो अस्सी, यानी दो एक्स बराबर अस्सी। यहाँ पर दो से पक्षांतर करेंगे, दो दो चालीस हम अस्सी, दो चालीस, यानी एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक्स बराबर चालीस, यानी एक्स बराबर चालीस, तो दूसरी संख्या होगी चालीस, यहाँ पर एक्स का मान धर देना है, यहाँ पर एक्स का मान चालीस रखेंगे तो चालीस और दस पचास हो जाएगा, और दूसरी संख्या पहली संख्या होगी पचास। इस तरह से आपको यह प्रश्न हल करना है। आप एक बार प्रश्नों को हल करने की कोशिश करें, आपसे ज़रूर प्रश्न बनेंगे। फिर हम अगला प्रश्न करते हैं, प्रश्न क्रमांक सातवां है। तो देखिए सातवां प्रश्न क्या है, समीकरण हल कीजिए। इसमें हमें कोई एक समीकरण दिया गया, इसको हल करना है। आप इस तरह के सवाल कर सकते हैं। जैसे समीकरण दिया है, पहला समीकरण देखिए, समीकरण क्या है, जेड बटे जेड बट जेड बटे जेड प्लस बारह, जेड बटे जेड प्लस बारह बराबर दिया तीन बटे पाँच। इस तरह के समीकरण आपको आगे खूब मिलेंगे, तो इस तरह के समीकरण आपको हल करना सीख ही लेना है। तो इस तरह के समीकरण को हल करना सबसे पहले हम सीखते हैं। तो देखिए जेड बटे जेड प्लस बारह बराबर कितना दिया, तीन बटे पाँच। तो इसमें आपको क्या करना है, इनका तिर्यक गुणा करना होता है। कैसा तिर्यक गुणा, यानी इसका इसमें गुणा करते हैं और इसका इसमें गुणा करते हैं। तो देखिए जेड का गुणा पाँच में करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच जेड, और इस वाली पूरी संख्या का गुणा करेंगे कितने में, तीन में। देखिए जेड प्लस बारह का तीन में गुणा करेंगे, पहले तीन का गुणा जेड में हो जाए थ्री जेड, फिर तीन का गुणा बारह में करेंगे कितना, बारह तीन छत्तीस। यह आप समझने की कोशिश करें कि इनका गुणा जब तीन का गुणा इस पूरी संख्या में होगा तो कितना आएगा, तीन जेड प्लस बारह तीन छत्तीस। ठीक, अब हम इसको आगे हल करते हैं। देखिए समीकरण क्या बन गया, पाँच जेड बराबर तीन जेड प्लस छत्तीस। अब जेड वाली संख्या को इस एक तरफ करेंगे और बिना जेड वाली संख्या को एक तरफ, जैसे पाँच जेड और ये बगल है तीन जेड, तो इनका पक्षांतर करेंगे तो कितना प्लस के तीन जेड है, तो यहाँ पर पक्षांतर होगा पाँच जेड ऋण ऋण के तीन जेड हो जाएंगे, बराबर छत्तीस है। पाँच जेड में से तीन जेड घट जाएंगे, कितना बचेगा दो जेड, यानी दो जेड बराबर आ जाएगा दो जेड बराबर छत्तीस, दो से काटेंगे दो अठारह छत्तीस, एक्स जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी अठारह। यह हमारा उत्तर हो जाएगा। तो आप इस तरह के समीकरण को ऐसा हल करना है, जो आपको ऐसे समीकरण दिए होते हैं तो इनमें क्या करना होता है, सबसे पहले आपको तिर्यक गुणा करना होता है, यानी जेड का पाँच में और जेड प्लस बारह का तीन में, और यहाँ से हम जेड का मान निकाल लेंगे। ठीक, अब हम आगे का क्वेश्चन करते हैं, प्रश्न क्रमांक आठवां। आठवां प्रश्न क्या कहता है, देखिए इसको पढ़ते हैं। प्रश्न है दो अंकों वाली, कितने अंकों वाली, दो अंकों वाली संख्याओं में अंकों का अंतर कितना है, तीन। दो अंकों वाली संख्याएं हैं और उनमें अंकों का अंतर है तीन।
इस संख्या में इसके अंकों के स्थान बदल कर, अंकों के स्थान क्या कर देने हमें, पलट देनी है, और फिर उनको जोड़ने पर, संख्याओं को जोड़ने पर कितना मिलता है, निन्यानवे प्राप्त होता है। तो हमें संख्याएँ ज्ञात करनी है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रश्न को समझना है। यदि आपको प्रश्न नहीं समझ में आता है तो आप इसको दोबारा पढ़ेंगे। एक बार आपको फिर से पढ़ते हैं। जैसे दो अंकों वाली संख्या है, दो अंकों वाली संख्या कौन कौन होती हैं, जैसे दस, ग्यारह, बारह, मानी दस से लेकर निन्यानवे तक जितनी भी संख्या है वो कैसी होती हैं, दो अंकों वाली संख्या होती हैं। अब उनमें से कोई भी संख्या है, जैसे हम एग्जाम्पल लें जैसे बारह, कोई संख्या लें जैसे बारह, अब इनका अंतर दो, अंतर कितना, दो अंक है, इसमें बारह में जैसे एक है और दो, यह अं, अंक है, तो इनका अंतर भी कितना होना चाहिए, तीन होना चाहिए। और, और इनको जब पलट देते हैं और फिर जोड़ते हैं तो कितना मिलता है हमें, निन्यानवे मिलता है। और ऐसी संख्या हमें निकालनी है। तो आप देख सकते हैं कि जैसे हमने एग्जाम्पल आपको बारह दिया था, तो बारह में क्या इनका अंतर तीन हो रहा है, नहीं हो रहा, क्योंकि दो और एक इसमें अंतर कितना है, एक का, तो यहाँ हमें अंतर भी तीन चाहिए और इनको जोड़ने पर हमें कितना मिलना चाहिए, निन्यानवे मिलना चाहिए, तो वह संख्या हमारी सही हो जाएगी। तो इस तरह के सवालों को हम कैसे करते हैं इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि इकाई का अंक क्या है, एक्स, क्योंकि हमें संख्या तो पता नहीं है कि भाई कौन सी, यदि संख्या पता होती तो हम बताते कि इकाई क्या है, दहाई क्या है, तो हमें संख्या नहीं मालूम, तो इसलिए हम मानते हैं कि इकाई का अंक उसका एक्स होगा और दहाई का अंक कितना होगा, एक्स प्लस तीन, क्योंकि तभी अंतर तीन होगा। जैसे दहाई हमने एक्स प्लस तीन मानी और इकाई मान ली एक्स, तो अंतर देखिए पहला शर्त क्या कहते हैं, दो अंकों वाली संख्या और अंकों का अंतर तीन, अंकों का अंतर तीन तभी होगा जब एक संख्या पहली संख्या से तीन या तो अधिक होगी या फिर तीन कम होगी। जैसे हमने संख्या मान ली इकाई का अंक एक्स है तो दहाई का अंक होगा एक्स प्लस तीन, इतना आप समझ चुके होंगे। फिर आगे पढ़ते हैं, आगे प्रश्न में क्या लिखा है, इस संख्या में इसके अंकों के स्थान बदल कर, अभी थोड़ी देखिए दो अंकों वाली संख्या, अब देखो इन अंकों से हम संख्या बनाएंगे, तो देखो संख्या इकाई क्या है, एक्स, इकाई है एक्स और दहाई है एक्स प्लस तीन, यानी इसमें हमें किसका गुणा करेंगे, दस का, क्योंकि यह तभी दहाई बनेगी और यह इकाई है तो हमने बना लिया दस गुणा एक्स धन तीन धन इकाई कितनी एक्स। अब हम इसको हल करेंगे, जब इसको हल करेंगे कितना, दस एक्स धन तीन में दस का गुणा हो दस या तीस धन एक्स, और एक्स और एक्स वाली जुड़ जाएंगे, दस एक्स और एक्स जुड़ेंगे तो कितना हो ग्यारह एक्स और धन के तीस हैं, यानी समीकरण माने संख्या बनेगी वह होगी ग्यारह एक्स बटे तीस, यह हमारी संख्या होगी ग्यारह एक्स बटे तीस। अब फिर आगे पढ़ते हैं, प्रश्न क्या कहता है, इस संख्या में इसकी अंकों के स्थान बदल देने पर, अब हमें क्या करना, अंकों के स्थान बदल लेनी है, यानी जो पहले इकाई थी वह अब दहाई बन जाएगी और जो दहाई है वह इकाई बन जाएगी। जब हम इनको पलट देंगे तो संख्या क्या बनेगी, देखिए इनकी देखो इकाई क्या थी, एक्स थी, तो अब बन पलट देंगे तो बन जाएगी क्या हमारी एक्स प्लस तीन और दहाई बन जाएगी एक्स। तो दहाई में दस का गुणा, दहाई मतलब क्या होता है दस, तो यहाँ पर दस एक्स हो जाएगा और इकाई क्या है एक्स प्लस तीन, तो यहाँ पर जी ई एक्स प्लस तीन लिखा है। तो यानी समी जो संख्या बनेगी वह हमारी कौन सी होगी, एक्स प्लस तीन यानी ग्यारह एक्स बटे तीन। यह कब होगी, जब अंकों को पलट देंगे। यहाँ पर हम देखिए यहाँ लिखा है अंकों को बदलने पर, अंकों को बदलने पर जो संख्या बनेगी वह होगी ग्यारह एक्स धन तीन और अंकों को जो पहले संख्या बन रही थी वह बन रही थी ग्यारह एक्स धन तीस। फिर देखिए प्रश्न को अब आगे पढ़ते हैं। आगे क्या लिखा है, लिखा है कि अंकों को बदलने पर और संख्या को जोड़ने पर कितना मिलता है, निन्यानवे। अंकों को बदल कर जोड़ने पर, तो जोड़ेंगे तो कितना, माने जो संख्या बन रही थी इनको जोड़ने तो हमें कितना मिल रहा है, निन्यानवे। जैसे यह है संख्या और इसको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे और बराबर लिखेंगे निन्यानवे, जैसे हमने यहाँ पर लिखा है। देखिए ग्यारह एक्स धन तीस धन ग्यारह एक्स धन तीन बराबर निन्यानवे, तो ग्यारह और ग्यारह हो जाएंगे बाईस एक्स धन तीस और तीन तैंतीस बराबर कितनी है, निन्यानवे। अब देखिए यह तैंतीस है जो यहाँ पर इनका पक्षांतर हो गए तो ऋण के तैंतीस हो जाएंगे, तो निन्यानवे में से तैंतीस कटेंगे तो आएगा छियासठ, बाईस एक्स बराबर हो जाएगा छियासठ। यहाँ से हम बाईस का पक्षांतर करेंगे तो कट जाएंगे, बाईस छक बाईस से काटेंगे तो कितना बाईस, बाईस तिया छियासठ, यानी एक्स का मान निकलेगा तीन, एक्स बराबर कितना आ जाएगा तीन। इस तरह से आपको हल करना है। अब एक्स का मान आप यहाँ पर रख देंगे, जो हमने संख्या मानी थी, तो एक्स बराबर तीन आया तो यहाँ पर इकाई का अंक होगा तीन और दहाई का अंक होगा तीन और तीन छः, दहाई होगा छः। तो अब बताइए संख्या कौन बनेगी, इकाई तीन और दहाई छः, तो संख्या बनेगी तिरसठ। ऐसा आपको सवाल को हल करना है। देखिए यह सवाल ज़्यादा बड़ा कुछ नहीं, आप यदि थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे और इसको हल करेंगे तो यह सवाल आपसे भी बन जाएगा। फिर हम प्रश्न क्रमांक आठवां हल करते हैं। आठवां प्रश्न हो गया है, नौवां प्रश्न करना है। प्रश्न क्रमांक नौवां क्या कहता है, देखिए नौवां प्रश्न है को पढ़ते हैं। नौवां प्रश्न कहता है जैसे विलियम, विलियम और गुरदीप, विलियम और गुरदीप की वर्तमान आयु का अनुपात कितना दिया, पाँच अनुपात सात। यह ऐसा सवाल हमने अभी जो आगे भी किया है वैसा ही सवाल है। देखिए विलियम और गुरदीप की वर्तमान आयु का अनुपात कितना दिया, पाँच अनुपात सात। नौवां प्रश्न क्या है, विलियम और गुरदीप की वर्तमान आयु का अनुपात दिया है पाँच अनुपात सात। जैसा हमने अभी पहले बताया है तो वैसा ही आपको प्रश्न क्रमांक नौवां करना है। आप ऐसे हल करने की कोशिश जरूर करें। फिर हम इसमें आगे दसवां प्रश्न देखते हैं। प्रश्न क्रमांक दसवां क्या कहता है, समीकरण को सरल रूप में, समीकरण को सरल रूप में बदलते हुए समीकरण को सरल रूप में बदलते हुए हल कीजिए। इसको हल करना समीकरण दिया एक्स धन चार, एक्स ऋण दो बराबर तीन, एक्स ऋण नौ। यह हमें समीकरण दिया है। समीकरण ये वाला जो समीकरण दिया है इसमें हमें एक्स का मान निकालना है, इसको हल करना है। तो सरल करेंगे इसको। कैसे हल करना है देखिए, समीकरण जो दिया है उसको हमने यहाँ पर यह लिख लिया एक्स धन चार, एक्स ऋण दो, और यह हमने समीकरण नीचे लिख लिया है। अब देखिए इसमें क्या करना है, सबसे पहले जो चार है इसका पूरे कोष्टक, सबसे पहले कोष्टक को हल करेंगे, यानी चार को इसमें गुणा करेंगे। चार का यह पूरी संख्या में गुणा होगा। पहले एक्स में एक्स में करेंगे तो कितना आ जाएगा चार एक्स और ऋण दो, चार दूनी आठ हो जाएंगे। एक्स पहले से था, एक्स प्लस चार एक्स ऋण आठ बराबर, यहाँ पर करेंगे तो कितना तीन एक्स ऋण नौ, इसका पूरी संख्या हम तीन का गुणा करें तो तीन एक्स ऋण नौ तीन सत्ताईस। ठीक, अब देखेंगे यहाँ पर देखिए एक्स एक्स वाली संख्या को एक तरफ करना है और बिना एक्स वाली संख्या को एक बगल करेंगे। तो देखिए जो चार एक्स और एक्स कितना हो जाएगा पाँच एक्स, और जो धन के तीन एक्स इनका पक्षांतर करेंगे तो ऋण के तीन एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर ऋण सत्ताईस पहले से था और जो ऋण आठ है इनका पक्षांतर करेंगे तो कितना हो जाएगा प्लस की आठ, ऋण सत्ताईस धन आठ बनेंगी। अब देखिए ऋण सत्ताईस धन आठ करेंगे तो यह संख्या घट जाएगी और बड़ी संख्या का चिन्ह यानी ऋण का चिन्ह आएगा, तो ऋण सत्ताईस धन आठ करेंगे तो आ जाएगा ऋण उन्नीस, और जो पाँच एक्स माइनस तीन एक्स करेंगे तो आएगा दो एक्स। यहाँ से हमें एक्स का मान निकालना है तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा ऋण उन्नीस बटे दो। यहाँ पर गुणा में थे इनका पक्षांतर होगा तो भाग में पहुँच जाएंगे, यानी एक्स बराबर आ जाएगा ऋण उन्नीस बटे दो। यह हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको प्रश्नों को हल करना था। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें।